इस ट्रास्फार्मर के मदद से मेल्ड मसीन बनाएंगे जो ताव से ज्यादा गरम कर सकता है यह बीजली के मदद से जल्दी इसके लिए हम को एक वायर लीना पड़ेगा जो मेरे पास दो पदलावला वायर उसमें में एड़ करेंगे जो डारेक्ट लाइन से जूटेगा 220 ब सब्सक्राइब कर सकते हैं कि मेरे ट्रास्फार्मर में 220 बोल्ट आ रहा है या दोनों वायर को अच्छी तरीका से जोड़ देते हैं मैंनस प्लस जोड़ लिए उसके बाद इसमें भी अम लाइन देते हैं सिधा करके जो बाद में सोट सरकिंटर लगे तरीकस बैठाने के ब मां डीरेच्टिे ट्रास्वार मानमें डिरएग्र के 220 वहल ऑँटार एन ऋःना हो और2020 के लाल पर को फ़स्ता चाहिए ऑ्रायारा। इसके लिए आउट्ट के मदद से भी हम आप लेते हैं कुटल कितना भूटे जा रहा है मतलब 213 वोल्ट अभी फिलाल मेरा ट्रास्वार्मर में आउट्पूट चेक करने के लिए क्या यह मैंड कर पाएगा यह कर पाएगा इसके लिए एक पती लेंगे इसको सब्सक्राइब कर देंगे लिए अच्छी पिल्खा से वर्क कराएगा कोई वी चीज़ कोई मेल्ड कर पाएगा तो भाग जबागी मेल्ड मसिन बनावा चाहिए तो यह 100% और की मेल्ड मसिन बन जाएगा करना है यह लगाव 20-25 वाल्ट एमपेर नाएगा जो आपको लोहा गलाने के लिए बहुत फावर्फुल होता है कोई वी लोहा को पतला पागा तो जल्दी में मेल्ड कर देंगा आग से जल्दी यह बिजली से मेल्ड कर देंगा इस ट्रास्वर्मर के मेल्द से लिए बॉल्टेज में लाइन देखे हैं यह आउटपुट एमपेर में करना है देखे एक बार और इसको अंजला के देख लेए का जन्रा या नहीं नहीं करता है कि हंडेट पर्टेंट है तो सो ग्रीज वाल्ट है और मीटर के भी मदद से गवारों माप लेते हैं एमपेर वोल् पर्टेंट नहीं है